नमस्कार दोस्तों, target with PS Parihar channel में आपका फिर से स्वागत है। सुबह के इस वीडियो में ऐसी सूचनाएँ होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन-कौन सी सूचनाएँ हैं। सबसे पहली सूचना है B.Ed अभ्यर्थियों के लिए। समाचार पत्रों में लिखा है, B.Ed कर बेरोजगार नहीं घूमेंगे अब युवा। आगे बढ़ने से पहले एक बात और, जो नए व्यूअर हैं या नए मित्र हैं जिन्होंने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले आप लोग सब्सक्राइब कर लें। उसके बाद में ये बेल आइकन है, इसको भी क्लिक कर दें ताकि जब भी किसी भर्ती का कोई अपडेट होगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। दोस्तों, अगर आप लोग किसी भी सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं तो ये चैनल आपके लिए है। बात हो रही थी B.Ed बेरोजगारों की। समाचार पत्र में लिखा हुआ है कि नई शिक्षा नीति पर अमल हुआ तो आने वाले दिनों में B.Ed करने वाले, B.Ed करने के बाद लोग बेरोजगार नहीं घूमेंगे। फिलहाल यह नीति सरकार के पास विचाराधीन है, जिसे लेकर देश भर से सुझाव मांगे गए हैं और इसके तहत B.Ed करने वाले छात्रों को अनिवार्य रूप से नौकरी देने की सिफारिश की गई है। तो दोस्तों, अनिवार्य रूप से मतलब हो गया कि जितने भी B.Ed अभ्यर्थी हैं इन सभी B.Ed अभ्यर्थियों को नौकरी दी जाएगी। और इसके साथ ही B.Ed में दाखिला लेने वाले छात्रों को मेरिट के आधार पर छात्रवृत्ति देने की बात भी कही गई है। जिसके ज़्यादा नंबर होंगे, जिसके ज़्यादा कट ऑफ होगा, उसको उतना ही छात्रवृत्ति मिलेगी। नई प्रस्तावित शिक्षा नीति में शिक्षक के पेशे में अच्छी प्रतिभाओं के न आने को लेकर भी चिंता जताई गई है। साथ ही यह कहा गया कि यह तभी संभव होगा जब शिक्षक के पेशे का सम्मान बढ़ेगा और इसके लिए ज़रूरी है कि उन्हें पढ़ाई के समय से ही अच्छी सुविधाएं, छात्रवृत्ति और पढ़ाई खत्म करने के बाद अनिवार्य रूप से नौकरी दी जाए, यानी कि नौकरी की गारंटी दी जाए। तो दोस्तों, यहाँ पर नौकरी की गारंटी हो रही है B.Ed अभ्यर्थियों के लिए, ये बहुत ही अच्छी खबर है। और नीचे लिखा है कि पढ़ाई के अलावा जो अन्य कार्य करवाए जाते हैं अध्यापकों से, वो सभी काम न करवाए जाएं। नीचे लिखा है कि नई शिक्षा नीति के मसौदे में शिक्षकों को अध्यापन के अलावा सभी गैर जरूरी कामों से अलग करने की सिफारिश भी की गई है। इनमें चुनावी ड्यूटी से मुक्त रखने, मिड डे मील या दूसरे सर्वे आदि कामों से अलग रखने की सिफारिश की गई है। शिक्षकों को समय पर अध्यापन और तकनीकी से जुड़ी विशेष ट्रेनिंग देने की भी बात कही गई है। तो और नीचे लिखा है कि निजी स्कूलों में भी टीईटी पास शिक्षक की ही नियुक्ति हो। प्रस्तावित मसौदे में टीईटी यानी कि टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट, चाहे वो सीटीईटी हो और यूपी में यूपीटीईटी को निजी स्कूलों में पढ़ाने वाले शिक्षकों के लिए भी अनिवार्य करने की सिफारिश की गई है। मौजूदा समय में यह सिर्फ सरकारी स्कूलों में पढ़ाने वाले शिक्षकों के लिए ही अनिवार्य है। तो दोस्तों, अगर ऐसा हो जाता है तो ये B.Ed अभ्यर्थियों के लिए बहुत सही होगा, क्योंकि काफ़ी मात्रा में B.Ed बेरोजगार युवक हैं और 2011 से कोई B.Ed अभ्यर्थियों के लिए कोई बड़ी भर्ती नहीं आई थी अभी तक, और जो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में मौका दिया गया है वो अभी हाई कोर्ट में लंबित है। माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन आयोग की जो भर्तियां हैं वो भी फिलहाल रुकी हुई हैं। हालांकि नया विज्ञापन आने वाला है, लेकिन पता नहीं कब तक आएगा। तो फिलहाल ये एक बहुत ही अच्छी पहल है। नीचे लिखा है, निदेशक बेसिक शिक्षा अदालत आकर बताएं क्यों नहीं माना आदेश। हाई कोर्ट ने ये आदेश दिया था बेसिक शिक्षा विभाग को और कहा था कि तुरंत पता लगाएं कि कितने पद रिक्त हैं जूनियर हाई स्कूलों में।
नीचे लिखा है कि जूनियर हाई स्कूलों में शिक्षकों की कमी से छात्रों की शिक्षा पर पड़ रहे प्रभाव के मद्देनजर हाईकोर्ट के आदेशों पर अमल न होने और अधूरी जानकारी के साथ हलफनामा दाखिल किए जाने को लेकर अदालत ने गंभीरता से लिया है। हाई कोर्ट ने इस मामले में निदेशक बेसिक शिक्षा सर्वेंद्र विक्रम सिंह व अन्य को अदालत में तलब किया है। मामले की अगली सुनवाई तीन जुलाई को होगी। न्यायमूर्ति जसप्रीत सिंह ने अदालती आदेशों की अवमानना की याचिका पर सुनवाई करते हुए कहा कि इस मामले में स्थिति चिंताजनक हो गई है, जिससे बड़ी छात्रा में बड़ी संख्या में छात्रों का हित प्रभावित हो रहा है। तो जूनियर हाई स्कूलों में बहुत ज़्यादा वैकेंसी खाली है, जिनसे पढ़ाई नहीं हो पा रही है और विद्यार्थियों का इससे लगातार नुकसान हो रहा है। इसको हाई कोर्ट ने गंभीरता से लिया है और नीचे लिखा है कि इसे लेकर सरकार की तरफ से दाखिल हलफनामे में इस बात का कोई जिक्र नहीं है कि अदालत के पूर्व में दिए गए आदेशों के अनुपालन में अब तक क्या किया गया है। नीचे लिखा कि इस मसले पर हाईकोर्ट के 28 मार्च 2018 को दिए गए आदेश पर निदेशक बेसिक शिक्षा ने अदालत को आश्वासन दिया है कि विभाग समस्या के समाधान के लिए ऐसे सभी शिक्षण संस्थानों में शिक्षकों की व छात्रों की जो संख्या है उसकी जानकारी करने की कवायद कर रहा है। चूँकि इस काम में खासा समय लगेगा, इसलिए कम से कम छः माह का समय दिया जाए। तो परिषद ने और निदेशालय ने छः महीने का समय मांगा है हाईकोर्ट को यह सूचना देने में कि इसमें कितने पद रिक्त हैं। नीचे लिखा है कि इस पर कोर्ट ने कहा था कि विभाग इसे लेकर सोना जाए और जैसे ही कार्रवाई पूरी हो इसकी सूचना संबंधित को दिया जाए, जिससे समस्या को दूर करने की कवायद शुरू हो सके। तो दोस्तों, जूनियर हाई स्कूलों में भर्ती अब बहुत जल्द आने वाली है। कल के न्यूज़पेपर में भी मैंने आप लोगों से बताया था कि उत्तर प्रदेश सरकार भी अब उसकी जो निगाह है प्राथमिक के बाद में जूनियर हाई स्कूलों पर टिकी हुई है। सरकार ने कल ही आदेश दिए हैं जूनियर हाई स्कूलों में भर्ती करने के लिए और लगभग चौबीस हज़ार पद जूनियर हाई स्कूलों में खाली हैं। सरकार ने इसके पैटर्न में भी बदलाव कर दिया है। अब इनमें जो भर्ती होगी वो एक लिखित परीक्षा के आधार पर होगी। आपको मालूम होगा जूनियर हाई स्कूलों में जो भर्तियां होती हैं उसके लिए B.Ed मांगा जाता है, अनिवार्य योग्यता B.Ed होती है और उच्च स्तरीय टीईटी। अगली सूचना है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की। लगातार चार पाँच दिन से सीबीआई सक्रिय है, एपीएस भर्ती की जांच कर रही है और पीसीएस 2015 इन दो भर्तियों में सीबीआई की निगाह बहुत तेज है। इसमें लिखा है कि उत्तर प्रदेश में लोक सेवा आयोग की भर्तियों में गड़बड़ी की जांच कर रही सीबीआई टीम ने बुधवार को कैंप ऑफिस में एपीएस 2010 भर्ती के शिकायतकर्ताओं के बयान दर्ज किए। शिकायतकर्ता अलग-अलग जिलों से बुलाए गए थे, जिनसे टीम के अधिकारियों ने कई घंटे तक पूछताछ की। और इसी के साथ में एक और सूचना है समाचार पत्रों में लिखा है सीबीआई ने पीसीएस 2015 से जुड़े दस्तावेज खंगाले।
उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की भर्ती परीक्षाओं की जाँच कर रही सीबीआई टीम लगातार तीसरे दिन भी बुधवार को कई प्रमुख परीक्षाओं के संबंध में पूछताछ की। सीबीआई ने पीसीएस 2015, एपीएस परीक्षा 2010 के बारे में पूछताछ की। सीबीआई के एक वरिष्ठ अधिकारी जो आयोग से जुड़े मामले की जाँच के लिए विशेष रूप से नियुक्त किए गए हैं, ने दिन भर कई मुद्दों पर पूछताछ की। जाँच टीम ने एपीएस 2010 के मामले में कुछ शिकायतकर्ताओं से बातें सुनी। तो दोस्तों अब देखते हैं आगे क्या होता है। फिलहाल सीबीआई काफ़ी दिनों बाद जब से राजीव रंजन का ट्रांसफ़र हो गया था उसके बाद से आ, कुछ नहीं हो रहा था और एसटीएफ की कार्रवाई के बाद से अचानक सीबीआई सक्रिय हो गई है। देखते हैं आगे क्या होता है। इसके बाद में एक और सूचना है जूनियर असिस्टेंट की भर्ती के लिए, जिसके बारे में मैंने कल कई वीडियो बनाए और आप लोगों से बताया था कि ये यूपी ट्रिपल एस सी की जूनियर असिस्टेंट की भर्ती आ गई है। और नीचे लिखा है कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने 21 सरकारी विभागों में रिक्त कनिष्ठ सहायक के ग्यारह सौ छियासी पदों पर भर्ती की प्रक्रिया शुरू करते हुए बुधवार को विज्ञापन जारी कर दिया। इन पदों पर भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन की अंतिम जो तिथि है वो 27 जुलाई रखी गई है और इसका जो ग्रेड पे है लगभग 2000 दिया है, जिसमें तनख्वाह लगभग 24,000 मिलती है। और इसकी जो आयु है अधिकतम वो 40 वर्ष है, यानी 18 से 40। और जो चयन योग्यता का जो आधार उसमें लिखा हुआ है वो फिलहाल लिखित परीक्षा और टंकण टाइपिंग दो चीज़ें अभी मांगी गई हैं। और आगे देखते हैं कि आगे क्या होता है, कैसी परीक्षा योजना होती है। एक और सूचना है एसएससी के स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की। लिखा है एसएससी लंबित परीक्षाओं की तिथि जल्द घोषित करेगा। आयोग की ओर से जूनियर ट्रांसलेटर परीक्षा 26 मई को पूरी कराई जा चुकी है, जबकि सीजीएल 2018 टीयर वन की परीक्षा 4 से 19 जून के बीच पूरी होगी, पूरी हो चुकी है और सीएचएसएल 2018 टीयर वन की परीक्षा 1 से 26 जुलाई के बीच होगी। मल्टीटास्किंग स्टाफ 2019 की परीक्षा 2 अगस्त से 6 सितंबर के बीच होगी। सीजीएल 2018 टीयर टू की परीक्षा 11 से 13 सितंबर के बीच में होगी। आयोग की ओर से इसके साथ जूनियर इंजीनियर परीक्षा 2018, CHSL tier two MTS दूसरे चरण की परीक्षा, जूनियर ट्रांसलेटर 2019 सहित कई अन्य परीक्षाओं की तिथि जारी कर दी है। आयोग के सूत्रों ने बताया कि जल्दी ही दूसरी परीक्षाओं की तिथि भी घोषित कर दी जाएगी। एसएससी की एक सूचना और दिया है समाचार पत्रों में, बात वही है, लिखा है कर्मचारी चयन आयोग बस छह महीने और फिर सब ओके। चयन आयोग की लंबित चल रही परीक्षाओं का कैलेंडर छह महीने में नियमित हो जाएगा। एसएससी की ओर से परीक्षाओं के प्रश्न पत्र लीक होने और परीक्षा कराने वाली एजेंसी की शुचिता पर सवाल उठने के बाद छात्रों ने पूरे वर्ष धरना प्रदर्शन किया। फरवरी 2018 में एसएससी की दो परीक्षाओं के दौरान विवाद होने के बाद मामला कोर्ट में लंबित होने के चलते पूरे वर्ष परीक्षा को लेकर गतिरोध बना रहा। ऑनलाइन परीक्षा एजेंसी पर सवाल उठाने के बाद 2018 की परीक्षा समय से नहीं हो सकी। सरकार की ओर से ऑनलाइन परीक्षा एजेंसी बदले जाने के बाद 2018 की परीक्षा 2019 में पूरी कर रहा है। एसएससी मध्य क्षेत्र के निदेशक राहुल सचान ने बताया कि सरकार की ओर से नई ऑनलाइन परीक्षा एजेंसी तय किए जाने के बाद से एसएससी की परीक्षाएँ लगातार हो रही हैं। आयोग की लंबित परीक्षा वर्ष के अंत तक नियत समय से होने लगेगी और उन्होंने बताया कि अगले छः महीने में सब कुछ सही हो जाएगा। तो ठीक है दोस्तों, बहुत जितनी भी भर्ती संस्थाएं हैं अब धीरे धीरे काम करना शुरू कर रही हैं। और ये हो गई आज की अपडेट। इसी तरीके के अपडेट प्राप्त करने के लिए आप लोग इस चैनल से जुड़े रहें। अगर ये सूचनाएं आपको अच्छी लगती हैं तो वीडियो को लाइक कर दें। जिन मित्रों ने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।